Hello everyone, welcome to UGC NET super coaching. मेरा नाम है Shubham तिवारी और आज इस वीडियो को बहुत खास बनाने वाले हैं हम। खास इसलिए हो सकता है ये वीडियो क्योंकि आप लोगों के फरमाइश पे, आप लोगों के रिक्वेस्ट पे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की वीडियो मैं लेके आ चुका हूं। आप लोगों को कब से रिक्वेस्ट था कि सर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वाली वीडियो लेके आइए जिसमें आप एक कहानी के थ्रू ये सारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आप सिखाने वाले हो। तो ध्यान रखिएगा, थ्रू आउट द वीडियो में बने रहिएगा क्योंकि एक कहानी मैं ऐसा बताऊंगा उसमें से उस कहानी को सुन के आपको पूरी की पूरी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो है ना वो याद हो जाएगी। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। ध्यान रखिएगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज इस वीडियो को। ध्यान रखिएगा, ये जो कहानी है ना ये एक मिस्टर मोहित है उसकी है, है ना। अब मोहित जो है ना उन्होंने अम-, अपनी एमबीए कंप्लीट कर लिया है और वो चाहते हैं कि हम एक बिजनेस को स्टार्ट करें, है ना। तो उन्होंने ये चाहा है कि वो अपने बिजनेस को स्टार्ट करें। अब बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले उन्हें, उन्होंने क्या किया, बहुत तरीके के अलग-अलग प्लान्स एंड पॉलिसीज पढ़ा, है ना। तो पहला जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वो किससे डील करेगा, अकाउंटिंग पॉलिसीज से। जो या, ये रेड वाला आपको पार्ट दिखाया जा रहा है यहाँ पे, है ना। अब हर वीडियो में मैं नहीं बताऊंगा, हर स्लाइड में नहीं बताऊंगा, ध्यान रखिएगा ये पॉलिसी जैसे रेड कलर में है ना, तो ये ध्यान रखिएगा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वन जो है डील विथ पॉलिसीज, ऐसे ऐसे आप समझते रहिएगा, ठीक है। तो जो पहला हमारी कहानी कहां से स्टार्ट हुई, मिस्टर मोहित की कहानी है और उन्होंने बहुत सारे प्लान्स एंड पॉलिसीज पढ़ लिया अपने नए बिजनेस के लिए। अब उन्होंने ये सीख लिया था कि अब बिजनेस के अंदर हमें बहुत सारे इन्वेंट्रीज लाने पड़ेंगे, है ना। तो इन्वेंट्रीज अगर लाएंगे और उसको बेचेंगे तभी हमारे बिजनेस के अंदर कैश फ्लो आ सकता है, कैश की फ्लोज हो सकती है। तो यहां तक तो उन्होंने सीख लिया था। उसके बाद हम क्या करेंगे, अब उन्होंने इसको इग्नोर कर दिया था कि किसी तरीके का कंटिंजेंसी भी हमारे बिजनेस के साथ हो सकता है, और यही हुआ। इन्होंने इसको बिल्कुल, अ, इग्नोर किया था, कंटिंजेंसी उन्होंने पढ़ा ही नहीं था। उनके पास पैसे थे, उन्होंने इन्वेंट्री खरीद लिया, है ना, और उस इन्वेंट्री को खरी-, अ, बेच के उनके पास कैश फ्लो आ गया, ठीक है। लेकिन वो कंटिंजेंसी को इग्नोर कर दिया उन्होंने, और जैसे ही कंटिंजेंसी को इग्नोर किया उन्होंने, उनके बिजनेस के अंदर एक शॉर्ट सर्किट हुई और पूरे बिजनेस में क्या हुआ, आग लग गया। और आग लगने के बावजूद जितने भी स्टॉक्स थे उनके डिस्ट्रॉय हो गए, ठीक है। अब ये उन्होंने पता लगाने की कोशिश की ये भाई आग कैसे लगी है, हम तो सारा चीज, अ, सही करके चल रहे थे, है ना। तो पह-, पहले क्या हुआ था इनके बिजनेस में, पहले जो वायरिंग वाला था उन्होंने वायरिंग ठीक से नहीं करी थी। तो प्रायर पीरियड में इन्होंने जब देखा था तो वायरिंग नहीं अच्छी थी और अच्छी वायरिंग ना होने की वजह से शॉर्ट कट सर्किट लगी और उससे आग पकड़ ली, जिससे सारा उनका नुकसान हो गया, ठीक है। तो सिक्स नंबर पे आते हैं, तो उनकी जैसे ही आग लगी थी सारे बिजनेस में जितने भी असेट थे वो जल चुके थे, जिससे उनकी सारे असेट जो थी ना वो डेप्रिसिएट कर गई थी, ठीक है ना। उसके बाद क्या हुआ, उन्होंने सोचा कि चलो भाई कोई नहीं, एक अच्छा एक्सपीरियंस हुआ है ना, अब इनको भी हम कंटिजेंसी को साथ में लेके चलेंगे, ये सारा ध्यान में रखना पड़ेगा। तो उन्होंने सोचा कि चलिए एक नए नम-, नए सिरे से स्टार्ट करते हैं, और उन्होंने क्या किया, एक नया बिजनेस स्टार्ट करना चाहा, ठीक है। अब उस, उसने क्या किया, नए बिजनेस वो स्टार्ट करेंगे, कंस्ट्रक्ट करेंगे, तभी रेवेन्यू निकल के आएगा, है ना। तो उन्होंने यही सोचा कि अब कोई ऑप्शन नहीं है, नया बिजनेस हम कंस्ट्रक्ट करेंगे जिससे हमारा क्या होगा, रेवेन्यू जनरेट होगा। सिमिलरली रेवेन्यू जनरेट होगा तो उससे हम बहुत सारे फिक्स्ड असेट अलग-अलग तरीके के अक्वायर कर पाएंगे, है ना। उसके बाद क्या हुआ, अब उनका पहला वाला जो पैसा था वो तो सारा खत्म हो चुका था, तो उन्होंने सोचा ना कि इस बार हम फॉरेन एक्सचेंज से लोन लेंगे, है ना। क्योंकि वो मोदी जी से बहुत ज़्यादा अटैच थे तो उनको गवर्नमेंट की ग्रांट भी जल्दी से मिल गई, है ना, कि ये लीजिए ग्रांट भाई और आप अपना बिजनेस जो है ना बहुत जल्दी से स्टार्ट कर लीजिए, ठीक है ना। उसके बाद क्या हुआ, उनको पैसे मिल चुके थे, फॉरेन एक्सचेंज उनके पास आ गया था, तो उन्होंने सोचा कि इस बार जो मैं इन्वेस्टमेंट करूंगा ना वो बहुत वाइजली करूंगा, बहुत बुद्धि लगा के करूंगा, हर जगह को अच्छे से परख कर करूंगा, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, अब उनके पास इन्वेस्टमेंट आ चुकी थी, मोदी जी से उनको ग्रांट मिल चुका था, तो उनके पास क्या, क्या आया, रतन टाटा का ऑफर आया कि चलिए भाई हम और आप मिलके अमलगमेट करते हैं, तो जो चौ-, चौदहवां नंबर का अकाउंटिंग स्टैंडर्ड होगा वो अमलगमेशन का बन जाएगा, है ना। तो उनके पास क्या आता है, रतन टाटा का ऑफर आता है कि चलिए हम और आप मिलके अमलगमेशन कर लेते हैं, ठीक है। तो अमलगमेशन जैसे ही बात एम्प्लॉय में फैली ना, एम्प्लॉय अपना कंसर्न दिखाने लगे। उन्होंने बोला कि ठीक है आप अमलगमेट जरूर कर लीजिए, लेकिन पहले वाला जो हमारा, अ, पेंडिंग सेटलमेंट्स है उसको तो प्लीज आप लोग सेटल करिए, है ना। जो हमारी बेनिफिट्स की आप बात कर रहे थे उनको आप सेटल करिए एक बार, है ना। तो ये आपका एम्प्लॉय बेनिफिट से रिलेटेड है आपका अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 15, ठीक है। अब उसके बाद एम्प्लॉय का यहाँ ये भी कहना सही था एम्प्लॉय का कि हमारे बेनिफिट का कौन ध्यान रखेगा, आप तो नया नया अमलगमेट कर रहे हो तो हमारे बेनिफिट का भी तो सोचिए। उसके बाद क्या हुआ, अब एम्प्लॉय के बेनिफिट का कोई भी एम्प्लॉय किसी भी बिजनेस का एक बैकबोन होता है, है ना। तो उन मिस्टर मोहित ने क्या सोचा कि चलिए एम्प्लॉय को बेनिफिट हम देंगे, तो उन्होंने दूसरे किसी फिर से बोरोइंग लेना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, अब जैसे बोरोइंग लेना स्टार्ट कर दिया, उन्होंने अपने एम्प्लॉय को सारा सेटल कर दिया, है ना। लेकिन अमलगमेशन से पहले उन्होंने एक बार सोचा कि हम सारे एक बार सेगमेंट को, जितने भी हमारे बिजनेस के अलग-अलग सेगमेंट है, उसको हम एक बार स्टडी कर लेते हैं। जब उन्होंने स्टडी करना चाहा तो उन्होंने ये ऑब्जर्व किया तो कि एक जो सेगमेंट है ना उनका, उनके बिजनेस का एक सेगमेंट है वो नेगेटिव परफॉर्म कर रहा है। अब उन्हों-, उनको बड़ी चिंता हुई कि ये नेगेटिव परफॉर्म क्यों कर रहा है, तो उन्होंने थॉरली अंडर, स्टडी किया तो देखा कि एक जो आपका सेगमेंट है वो क्या कर रहा था, नेगेटिव परफॉर्म कर रहा था। और उन्होंने जैसे ही देखा उसको, उन्होंने ये पाया, ये ऑब्जर्व किया कि जितने भी एबनॉर्मल पेमेंट किए जा रहे थे, है ना, उनके रिलेटेड पार्टी से किए जा रहे थे। रिलेटेड पार्टी हो सकता है उनके बिजनेस में उनके कुछ रिलेटिव्स होंगे और वो रिलेटिव्स क्या कर रहे, कर रहे थे कि वो गलत फायदा उठा रहे थे अपने रिलेशन का, है ना, दूसरे को एबनॉर्मल पेमेंट कर रहे थे। अब इससे उन्होंने बहुत कंसर्न दिखाई कि ये कैसे हो सकता है, है ना। तो उससे क्या हुआ, जब उन्होंने और डिटेल में जानना चाहा तो वो जो रिलेटेड पार्टीज थे उनके, है ना, उन्होंने क्या किया, बहुत हाई लीज रेंटल ले रखे थे, ठीक है। तो उसी दौरान मोहित ने ये सोचा कि अब इस बिजनेस को बंद करने की कोशिश करते हैं, तो उन्होंने बिजनेस को, उस सेगमेंट को, नॉट बिजनेस, उस सेगमेंट को बंद कर दिया फाइनली, ठीक है। अब जैसे ही बंद कर दिया तो जैसे पूरा सेगमेंट में से एक आपका सेगमेंट बंद हो गया था, तो ध्यान रखिएगा जितने भी ईपीएस थे ना आपका, आपका ईपीएस जो है इंक्रीज कर गया। ईपीएस क्या है, अर्निंग पर शेयर। तो जैसे ही अर्निंग पर शेयर इंक्रीज कर गया, जितने भी शेयर होल्डर थे, जितने भी एम्प्लॉय थे, वो खुश होके नाचने लग गए, ठीक है। अब उसके बाद क्या हुआ, उन्होंने यहाँ तक तो एम्प्लॉय के बारे में देख लिया, जितने भी शेयर होल्डर थे, ईपीएस इंक्रीज किया, वो नाचने लग गए थे, है ना। तो at the end of the year, अब साल का अंत आ चुका था, उन्होंने सोचा कि एक कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट भाई प्रिपेयर करते हैं, है ना, जिसमें सारे, जिसमें सारे असेट्स होंगे, सारे लायबिलिटीज होंगे, उनका वैल्यूएशन हम करेंगे। तो उन्होंने क्या सोचा कि एक कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट तैयार करते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट तैयार किया उन्होंने, जितने भी उनके टैक्सेस बन रहे थे उन्होंने प्रॉपर गवर्नमेंट को टैक्स पे किया, ठीक है। उसके बाद देखो जो एसोसिएट बिजनेस था उनका, है ना, जो भी उनके बिजनेस से रिलेटेड था, एसोसिएट बिजनेस था, उनको उनका बोला उन्होंने कि तुम लोग हमें धोखा दिए हो, आपका मैंने कोई टैक्स नहीं देना है, है ना। तो अपने एसोसिएट बिजनेस का उन्होंने कोई टैक्स ही नहीं दिया, ठीक है। इसीलिए टैक्स ना देने से जो गवर्नमेंट थी उनका बिजनेस सील कर लिया और उनका बिजनेस जो था, एसोसिएट बिजनेस जो था, वो डिसकंटिन्यूड हो गया, ठीक है ना। चलिए अब यहाँ पे डिसकंटिन्यूज हो गया तो उन्होंने क्या सोचा कि इसका भाई ऑथेंटिसिटी एक बार चेक करते हैं कि क्या बिजनेस सही तरीके से डिसकन वो बंद हो चुका है ना। तो उन्होंने क्या किया, इंटरिम रिपोर्ट देखा, फिर से रिव्यू देखा, है ना। तो ये आपका अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 25 है जिसमें हम इंटरिम रिपोर्ट की रिव्यू की बात करते हैं। तो मिस्टर मोहित ने क्या किया, वो रिपोर्ट का फुल्ली रिव्यू किया, है ना। उसके बाद क्या किया, अब जैसे जैसे देखो उनका जो एसोसिएट बिजनेस था वो बंद हो चुका था, ईपीएस ग्रोथ करने ही लग रहा था, है ना। तो उनका क्या हुआ, अब धीरे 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 क्या हुआ, मार्केट में उनकी गुडविल जो है वो बढ़ने लग गई, ठीक है ना। गुडविल आपको पता है इंटेंजिबल असेट होता है, तो गुडविल उनकी क्या हुई, बहुत अच्छी हो गई, मार्केट में उनका नाम हो गया। तो उससे क्या हुआ, उनको बहुत बड़े बड़े अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट से ऑफर आने लगे। तो उन्होंने एक बड़े प्रोजेक्ट से हाथ मिला लिया और बोला कि चलिए हम ज्वाइंट वेंचर करते हैं। समझ में आ गई बात? तो ये किससे हुआ था? गुडविल की वजह से हुआ था। उनका चूंकि मार्केट में नेम एंड फेम बन गया था तो उनके उन्होंने क्या किया, एक ज्वाइंट वेंचर कर लिया एक बड़े प्रोजेक्ट के साथ। ठीक है, इतनी बात समझ में आई। अच्छा, जब ज्वाइंट वेंचर किया ना तो उन्होंने अपनी असेट्स को कंपेयर करना चाहा, ठीक है, कि हमारी असेट की बुक वैल्यू क्या है और एक्चुअल वैल्यू क्या है। तो उन्होंने देखा जब, तो दोनों में डिफरेंस नजर आ रहा था और जिससे डिफरेंस की वजह से हमारे असेट में इंपेयरमेंट कॉज हो रहा था, है ना। तो एस जो 28 है आपका इंपेयरमेंट ऑफ असेट से बन जाएगा, ठीक है। तो ये इससे क्या हुआ, हमारी जो डिफरेंस अराइज हो रही थी उससे क्या हुआ था, इंपेयरमेंट ऑफ असेट क्रिएट हो गया, ठीक है ना। अच्छा, ज्वाइंट वेंचर, आप ज्वाइंट वेंचर में जा चुके थे, आपके पास एक बड़ा प्रोजेक्ट आ चुका था, है ना। तो आप एक बड़े बिग ऑपरेशन पे काम कर रहे थे, बड़े लेवल पे काम कर रहे थे। उस दौरान क्या हुआ कि एक लेबर को ना यहाँ चोट आ गई, ठीक है, लेबर को बेचारा जख्मी हो गया, चोट आ गई। तो चोट की वजह से क्या हुआ, अचानक एक कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटी क्रिएट हो गई मिस्टर मोहित पे, ठीक है ना। तो कंटिंजेंट लाइबिलिटी जब क्रिएट हो गई तो मोहित को क्या करना चाहिए था, इनको कॉम्पनसेट करना चाहिए था, है ना। तो जब इन्होंने कॉम्पनसेट करना चाहा तो कोर्ट ने इनको ये ऑर्डर दिया कि आपको क्या करना चाहिए कि जो भी आपका एम्प्लॉय है, जो भी आपका लेबर है, जो इंजोर्ड हुआ है, उनका एक एक्चुअल मेजर करिए कि उनको क्या कॉम्पनसेट आप कर सकते हो, है ना। तो कोर्ट ने क्या किया, मेजर करने को बोला कि आप उनका मेजर करिए, है ना, कि क्या उनको, उनका क्या इलाज में आपका पैसा आया, है ना, आपको उनका इलाज कराना चाहिए, अच्छे से देखभाल करनी चाहिए। तो ये सारा मेजरमेंट करके आप बताइए कि कितना आप कॉम्पनसेट करोगे उस पर्टिकुलर लेवल का, ठीक है। तो लेबर करने के बाद उन्होंने जो कोर्ट है उन्होंने एक ऑर्डर पास किया और बोला कि जो भी लेबर को मनी रिक्वायर्ड है वो आप प्रेजेंट करिए। और लेबर को फाइनली क्या हुआ, उतना कॉम्पनसेशन जितना लेबर को चाहिए था, जितना कोर्ट ने बताया था कि उतना जो मनी है वो लेबर को दे देना चाहिए आपको, मिस्टर मोहित को। और लेबर को भी पैसे मिल गया, है ना। और इससे क्या हुआ, लास्ट में क्लोज हो गया केस ये फाइनली, ठीक है। तो फाइ-, फाइनली जो लास्ट में हम एस थर्टी टू की बात करते हैं, डिस्क्लोजर ऑफ द केस की बात करते हैं, है ना। तो ये पूरी की पूरी कहानी है जिसे आप अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो है वो एकदम अच्छे तरीके से याद रख सकते हो। ध्यान रखिएगा, फिर से ना समझ में आए फिर से एक बार कहानी रूप में पढ़ लीजिएगा इसको, और आराम से आई बिलीव, आई गारंटेड कि आपको ये समझ में पूरी बातें आ जाएंगी, ठीक है ना। तो आई बिलीव कि आपको ये सारी चीजें समझ में आई होंगी। जरूर अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you very much.